ख्याल रखना, दूसरा आत्मा यह है दूसरा दुश्मन। यीशु के राज्य के चार एनिमी में से एक है दूसरा यीशु और यह है दूसरा आत्मा। यह दूसरा आत्मा पवित्र आत्मा नहीं है, मैं रख रहा हूँ। क्या गजब का वचन पौलुस लिख कर गया। पहला तिमोथी चौथा अध्याय वचन एक, first Timothy chapter four verse one कहता है, परंतु आत्मा, ब्रैकेट में मैंने लिखा है ताकि आपको कॉन्टेक्स्ट समझा सकूँ, सत्य का आत्मा। ये कौन सा सत्य का आत्मा है जिसको पहली बार यीशु मसीह ने यूहन्ना की किताब चौथे अध्याय में, पंद्रहवें अध्याय में, सोलहवें अध्याय में इसका जिक्र किया कि मैं जा रहा हूँ और उसको भेजूँगा जो बिल्कुल मेरी तरह है, जिसको कहते हैं like me, like me, like me. सत्य का आत्मा स्पष्टता से कहता है, परमेश्वर का आत्मा स्पष्टता से कहता है। क्या कहता है कि आने वाले समयों में, कौन सा समय? आने वाला समय। ये कौन सी बात कर रहा है? आने वाला समय। कहता है कि आने वाले समय में भरमाने वाली आत्माओं, ये कौन सी आत्मा है? दूसरी आत्मा। इसका मतलब है कि यीशु का दूसरा, यीशु पवित्र आत्मा का दूसरा आत्मा जिसका जिक्र लिखा है। पौलुस कहता है दुष्ट आत्माओं की शिक्षा पर मन लगाकर विश्वास से बहक जाएँगे, बहक जाएँगे, उनको बहका दिया जाएगा। कौन? दूसरा आत्मा। यह किसका आत्मा है? लूसीफर का। यह किसका आत्मा है? शैतान का। मुझे लिख के बताते रहो। वाह, जितने फेसबुक पे हैं वॉच पार्टी शेयर करना प्लीज नहीं भूलना, क्योंकि ऐसे ऐसे टॉपिक पे आजकल बात कर रहा हूँ जो बहुत जरूरी है मसीह की देह के लिए। बहुत ध्यान से सुनिए, जितने 1500 लोग अभी लाइव हैं। लिखा है परंतु आत्मा, कौन सी आत्मा? पवित्र आत्मा, स्पष्ट, जिसको कहते हैं बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर स्टेटमेंट, स्पष्ट कहता है कि आने वाले समय में कितने लोग, ये कौन से लोग हैं? विश्वासी। ये कौन से लोग हैं? चर्च वाले। ये फंस जाएँगे, बहक जाएँगे और विश्वास से हट जाएँगे। क्यों? क्योंकि लिखा है कि दुष्ट आत्माओं की शिक्षाओं पर। ये कौन सी आत्मा है और कौन सी शिक्षा है, मैं लास्ट में रखूँगा। ये भी आकर परमेश्वर के किंगडम को डिस्ट्रॉय करेगी, नाश करेगी। कैसे? अपनी शिक्षाओं से। वाह, अपनी शिक्षाओं से। और ये पवित्र आत्मा ऑलरेडी काम कर रहा है। पहला यूहन्ना दूसरा अध्याय वचन अठारह से आपको पता होगा, यूहन्ना कहता है, पत्री लिखने वाला कहता है कि तुमको पता होगा कि एंटीक्राइस्ट आने वाला है, लेकिन अभी भी जगत में बहुत सारे एंटीक्राइस्ट हैं, मसीह का विरोधी अभी भी हैं। तो ये दूसरा आत्मा क्या कर रहा है? चर्च में मूव कर रहा है। आज अच्छे अच्छे चर्चों में मूव कर रहा है। मैं अगर नाम लूँगा तो हालत खराब हो जाएगी, उनकी भी और तुम्हारी भी।
अच्छे अच्छे चर्चों में मूव कर रहा है। लोग नीचे गिरते हैं तो कहते हैं कि पवित्र आत्मा नीचे गिरा रहा है, लेकिन उनको होश तक नहीं है, ये दूसरा आत्मा उनको नीचे गिरा रहा है। बहुत सारे लोग कहते हैं मैं आत्मा में हंस रहा हूं, जिसको कहते हैं लाफिंग SPIRIT. ये कौन सी आत्मा करा रही है? ये वाली जिसको कहते हैं दूसरा आत्मा। कुछ लोग कहते हैं पास्टर हाथ रखते मैं नीचे गिर जाता हूं। बीच में मुझे किसी ने पंजाब का एक वीडियो भेजा, कोई, अ, झोला पहनकर, अ, क्या कहते हैं उसको, पर्पल कलर का एक ऐसा कपड़ा पहनकर खुद को प-, रेवरेंड या पता नहीं क्या कहता है, वो हाथ रखता है, लड़कियां नीचे गिरी टपक टपक, जैसे मछली तड़पती है ना पानी से बाहर आकर, ऐसे वो लड़कियां नीचे गिर के तड़प रही। ये पवित्र आत्मा का काम नहीं है, नहीं है, नहीं है। ये किसका काम है पास्टर डैनियल? ये दूसरा आत्मा करवा रहा है, जिसको शैतान की ओर से ये ताकत मिली है। अब आप बताइए, बहकाएंगे कि नहीं बहकाएंगे? बहकाएंगे। पौलुस कह रहा है तो क्या पौलुस यूं ही लिख रहा है? यीशु कह रहा है तो क्या यीशु यूं ही कह रहा है? थोड़ा सा दिमाग लगाइए। जब मैं प्रचार करता हूं तो कई लोगों के गले से नीचे नहीं उतरता है, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है साहब, क्योंकि मत्ती का पंद्रह का चौदह कहता है उनको जाने दो क्योंकि वो अंधे, मैं भी आपको जाने देता हूं। जिस दिन यीशु न्याय करेगा ना, उस दिन तुमको यह आदमी याद आएगा जिसका नाम है Daniel Raj. तुमको याद आएगा, बोले यार ये आदमी बोलता था मुंबई से, ये आता था मसीह मंथन के पेज पे, ये आता था यूट्यूब चैनल पे, लेकिन हमने कई बार इसको नहीं सुना। और यहां तक कि खुद के चर्च को लोगों को भी कहा कि Daniel Raj की वीडियो नहीं देखना। ये उस दिन तुमको पछतावा भी होगा और याद भी होगा। और मूर्खों की तरह जो तुम उनकी सुनकर मेरी वीडियो नहीं देखते हो और ऐसी दस टक्का वालों के प्रचार जो खरी प्रचार करते नहीं सुनते हो, क्या बेड़ा गर्क करके रख रहे हो तुम अपना, खुद ही तुमको पता चल जाएगा। लेकिन अफसोस होगा मुझे उस दिन, क्योंकि बहुत सारे लोग दारू पीकर जितना नहीं भटकेंगे, नशा करके जितना नहीं भटकेंगे, मूर्ति पूजा करके जितना नहीं भटकेंगे, व्यभिचार करके जितना नहीं भटकेंगे, उतने ज्यादा तादाद में लोग गलत शिक्षाओं में भटकेंगे। ये बात का दुख और अफसोस उस दिन होगा, क्योंकि दूध का दूध और पानी का पानी तब होगा। मुझको और आपको समझना बहुत जरूरी है। तो लिखा है आत्मा स्पष्टता से कहता है कि आने वाले समय में कितने लोग भरमाने वाली आत्मा हो। ऐसा क्यों? ये प्लूरल वर्ड है। दूसरी आत्मा क्यों? इसका मतलब है चर्च में बहुत सारी आत्माएं घूम रही है आज। उल्टे सीधे टीचिंग, उल्टी सीधी हरकतें। कोई कहता है मैं नीचे गिर रहा हूं, कोई शिवर हो रहा है, कोई, कोई जर्क हो रहा है, सर को जो जर्क कहते हैं ना, सर हिलाना, वो हो रहा है, बॉडी शेकिंग हो रहा है, नीचे गिर रहे, लोटपोट हो रहे। एक ने वीडियो भेजा, बोला बच्चे अन्य भाषा में बात करें, छोटे छोटे बच्चे। अब पता लगाओ ये कौन सी आत्मा है। परमेश्वर का दान किसको मिलता है? जिसको परमेश्वर तय करता है। दान का मकसद क्या है? चर्च की उन्नति है, आपके एंजॉयमेंट के लिए, आपके मनोरंजन के लिए अन्य भाषा का, माफ करें, पवित्र आत्मा का दान नहीं मिलता है। एंटरटेनमेंट के लिए पवित्र आत्मा का दान नहीं मिलता। दिमाग में घुसा के लोग ये बात।
कुछ लोग आते हैं, कहते हैं पास्टर जी हाथ रखो, मुझे दान चाहिए। जैसे पतरस के पास में वो रुपए लाकर साइमन कहता है ये पैसे लो और मुझे ये अधिकार दो। पतरस ने कहा तू और तेरे पैसे नाश हो जाएं। वो तो शुक्र है कि कीड़े लग के मर नहीं गया वो आदमी। थोड़ा सा समझिए बात को। कुछ लोग मुझे कहते हैं पास्टर डैनियल आप पवित्र आत्मा के बारे में बात करते हो, आप पवित्र आत्मा के विरोध में बात करते हो, तो तुम ये क्या कर रहे हो फिर? मैं तो पवित्र आत्मा जो सत्य का आत्मा है उसको साथ उसको लेकर उसके तरीके से जो पवित्र आत्मा मुझे प्रचार दे रहा है, इस दूसरे आत्मा के विरुद्ध में मैं वो प्रचार कर रहा हूं, मैं वो प्रचार कर रहा हूं।